तो चलिए दोस्तों, आज बनाएँगे आलू के पराठे। बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, एकदम गुब्बारे जैसे फूले फूले। ये बहुत ही सिंपल वे में बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आटे को छान के ले लेना है लोगों के अकॉर्डिंग और पानी डाल के इसे बहुत ही मुलायम सा डो लगा लेंगे। बहुत हार्ड नहीं रखना है, नहीं तो ये सॉफ्ट नहीं होंगे। तो यहाँ पे हमें डो को रेडी कर लेना है। हल्का सा ऑयल लगाएँगे, इसको हल्का सा हम इस ऑयल लगा के फिर गूंद लेंगे और इसको हम ढक के रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पे हमने रख दिया है। अब हम आलू बॉईल करके आलूओं को अच्छे से छील लेंगे। तो यहाँ पे हल्के से ठंडे हो गए हैं, इनको छील के एक चम्मच की हेल्प से हम यहाँ पे इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। बहुत बड़े बड़े टुकड़े नहीं रखने हैं, ध्यान रखना है। तो यहाँ पे इस तरीके से इनको मैश करके इनमें मसालों को ऐड कर, सबसे पहले हमने हींग डाली है, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच यहाँ पे जीरा पाउडर, यहाँ पे हमने डाला धनिया पाउडर दो चम्मच, और उसके बाद यहाँ पे डाली है हमने थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च और यहाँ पे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और नमक स्वाद के अनुसार। थोड़ी सी डालेंगे अजवाइन, फिर कटा हुआ हरा धनिया और फिर ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज से बहुत ही टेस्ट अच्छा आ जाता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर देना है ताकि सारे मसाले आलू के साथ में बाइंड हो जाएँ। तो ये रेडी हो गया है हमारा। उसके बाद आटा देखेंगे हमारा सेट हो गया होगा। तो यहाँ पे जो हमारा आटा है एकदम से सेट और सॉफ्ट हो गया है। इसको हल्का सा हम इसको चला लेंगे, गूंद लेंगे और उसके बाद हम इसकी पेड़े बना के इसकी स्टफिंग को भर लें। आप चाहें तो ये इसको बेल के भी आप इसमें इसमें आलू को भर सकते हैं। तो मैंने हाथों की हेल्प से ही इस तरीके से इसकी, इसके रोटी बना के स्पेस करके इसमें आलूओं को भर देना है और उसके बाद अंगूठे की हेल्प से अंदर को दबा के इसको बंद करके इसकी लोइयाँ रेडी कर लेनी है। तो इस तरीके से आलू भर के हमें इसको बंद करते जाना है साइड से धीरे धीरे करके। ये हमारा बहुत ही आसानी से लोई रेडी हो जाएगी, यानी पेड़ा रेडी हो जाएगा आलू के भरा हुआ। तो इस तरीके से आपको सारे ही पेड़े रेडी कर लेने कुछ इस तरीके से। और हमें पेड़ा लेकर सूखा आटा लगा के इस तरीके से इसको एक समान बेल लेना है ताकि ये बहुत अच्छे से फूल जाए और अंदर से इसकी स्टफिंग बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पे ये रेडी है। तवा गरम करके इसको हम डाल देंगे। तो फ्राई पैन में इस तरीके से मैंने डाल के इसको दोनों तरफ से पहले हल्का फ्राई किया है और यहाँ पे हम ऑयल लगा के इसको अच्छे करके मीडियम आंच पे इसको हम फ्राई कर लेंगे। जैसे जैसे आप इस पर ऑयल लगाएंगे पलट पलट के ये अपने आप ही फूलता जाएगा, एकदम से गुब्बारे जैसा फूल के हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही यम्मी लगते हैं। अगर ये आपको रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा और आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही टेस्टी खाने में लगते हैं, विंटर हो या समर हो, सभी लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा पराठा है यहाँ पे रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना ही प्यारा लग रहा है, देखते ही मुंह में पानी आ जाए, एक की जगह पे चार खा जाएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।